गुरीवनिंग वन एंड आल आप देख रहे हैं साइकुल सुलूशन विड डॉक्टर अनुश रस्तोगें डॉक्टर कशिका जैन मैं हूँ आपके साथ प्रीती As you know, we are live on Facebook और हम हैं यहाँ पर आपको aware करने के लिए psychological issues के प्रती क्योंकि बहुत सारे ऐसे society में psychological issues हैं जिनके बारे में हम सोचते ही नहीं हैं सिर्फ इसलिए हमने यह program डिजाइन किया है ताकि हम आपको aware कर सकें और आज का हमारा यह episode depend करता है anti-social behavior of children जो 5 साल से कम के बच्चे हैं उनमें कुछ अलग तरीके का behavior देखने के लिए मिल रहा है स्कूल में जाते हैं कुछ अलग behavior करते हैं घर में होते हैं या कोई relative आता है तो वो कुछ अलग तरीके का behavior करते हैं आप यह सोचने कि हमने तो बच्चे को ऐसा कुछ नहीं सिखाया फिर भी बच्चा कुछ अलग behavior कर रहा है इसी को लेकर आज हम बात करेंगे Dr. Anuj Rastogi से जो की शहर की जाने बाने डॉक्टर है Sir आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे इस प्रोग्राम में इसके साथ ही psychological pattern पर बात करने के लिए हमारे साथ है Dr. Kashika Jen जो की एक psychologist है life coach है मैं बहुत-बहुत स्वागत है आपका हमारे इस प्रोग्राम में प्रोगँ और धुल में क्योंकि हो बहुत का समय है क्योंकि वो सोचते हिए बच्राम कहनucks करते हैं जैसे किसी भी बुखार को लेकर लेकर वात्का या किसी और ब्हमारी कंवे सिर्फ़ भी होएरण भी डिस्कॉस करते, यह तो है होई आएंका कुछ बछलाई भोफ करते हैं बहुत हैं लगोत दुसरे लिलता करते हैं दुस्रे बच्च बच्छ के साथ एक बच्छ करने गहा Deshalb दो नंकू विखनक कमन लगती ।बर्देancia Jeanne टाई मायlie को में और छलारत खने करते हैं यह आगे चलकि और अगर अगर उगा है तो जैसे अदी मेरी भतीरी थी वो इक पच्छा उसके सुनता ली तो वो इसे बाइट कर लेती थी अब दो तीन बार उसने बाइट करा अब यह अब यह इस दो पर्मिट्रिक ना आप कोई किसी की बच्चे को काणरे ह होग और किसी की पैसल उठाकर नहीं स citrus आपने किसी का भब उठालिया या किसी की टशियरी में सचीन कर तो आप प्र प्रोफ्टे का लिया थोड़े थी थोड़े रहते है सको तो ठोड़ा भाली होते है इसे अपने डिसीजन ले में सीख रहता है तो बड़ा एंजॉय करता है इक लिमिट में और आगे यह खरागी होगा है अचा कही बार क्या होता बच्चे बहुत अग्रेसिव हो जाते हैं अचा पेरेंट्स अजॉय करने लगते हैं या जो आफ इतनी संब्हाजनी होती है बच्चे इतनी संब्हाजनी होती है, मेरा मणलब नजॉयर साहीं है तो ऐसा वो फिर पुसें दुबारा करना शुरू कर देता है और कुछ एक आज कल जो वीवाईटी है जब सेग बहुत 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 बैयों है तो हम छोटे बच्चे भी लर्निंग डिसॉर्डर्स पर देखने हैं खास्ते हैं ध्याश्टी वाले एटेंशन देफिसित हाइपर एक्टिविटी सिंड्रॉम जो की बहुत हाइपर एक्टिव बच्चे होते हैं उनमें ये रॉफन टंबल गिये जो हैं बहुत कामने जिसके कि अग्याश्टी वाले एक्टिव प्रेंटल कॉर्टेक्स से उसकी वायरी इस तरह से विए कि वही समझ जी पाता कि क्या गलत है क्या सही है या मिरा इसे क्या नुचान गाएगा गाएगा बट जो एडिएष्टी बाले होते हैं बिलकुल ही अनुली होते हैं डिफाइंट दू और यह काफी बट्चों पुछ दी कर सकता है यह दू तो इसका प्राब्लम्स देखने के लिए मिलती है अगर आपको लगता है कि कुछ इस तरीके का बिहेवियर आपका बच्चा कर रहा है और आपके पास उसका कोई सुल्यूशन नहीं है तो आप सीधे हमें कोशन दे सकते हैं हमारे फेस्बुक पेज पर उसका आंसर मापको नसी दे रहा है उख स्कूली था होसा पर च्रूशन उसकेहर hosts सबस्का को झायद करती हैं इस्थे टारीके को पेरेंट स्क्राइब करना प्राम वात मुशन हो जाता है क्योंकि छोटा बच्चा है वो नहीं समझ पाता तो कि सारे के प्रेक्टिस परेंट्स को अपनी जब से पहले तो यही बड़ी कलप साहिम है कि छोटा बच्चा नहीं समझ पाता है छोटा बच्चा हमसे जादा समझदार होता है वो अच्छे से समझ सकता है पहली बात है कि अगर परेंट्स उसको एक्स्प्लें करते हैं कि रूल्स क्या हैं क्योंकि हर जगे के रूल्स अलग होते हैं घर में बिहेव करने के रूल्स अलग होते हैं स्कूल में बिहेव करने के अलग होते हैं किसी बद्धे पार्टिय में या कहीं भी क्योंकि बच्चा चोटा है तो उसको आपको नॉम समझाने होंगे तब ही वो उन norms में fit होकर अच्छे से behave कर पाएगा जिसे for example हमारे भारत में अगर हम public ली किसी भी तरीकी की intimacy शोग करते हैं तो वो एक crime की तरह लोग देखते हैं बट आप किसी foreign country में चले जाएए तो वहाँ पर इसको antisocial behavior नहीं कहा जाएगा जो यहाँ पर इंडिया में इसको कहा जाएगा तो यह है कि rules क्या है regulations क्या है अगर यह parents बच्चों को clear नहीं करते हैं क्योंकि बहुत सारे behavior जो बच्चा मजाग में किसी को देख कर copy करता है तो कई बार parents उसे या तो ignore करते हैं या उसे silent acceptance दे देते हैं या कई बार उसे appreciate भी करते हैं मतलला उसे prestige issue की तरह देखते हैं अरे मेरा बेटा तो सबसे जीत कर आया है डाट कर आया है यह तो चाहे कितने भी और सबको ठीक बना देता है वगेरा वगेरा इसक्रीके से लेकिन बाद में वही problem की बाद में वही बहुत बड़ी problem हो जाती है तो जो conduct disorders है यह जो behavior problem है यह कहीं न कहीं जो मेरा मानना है psychologically यह parenting का एक बहुत बड़ा कमी एक रह जाती है lacuna रह जाता है जिसकी वज़े से बच्चों के अंदर यह behavior problems जो है न देखने के लिए मिलती है अब देखे छोटा बच्चा है उसकी psychology कहां से develop हो रही है वह कहां से अपना mind बना रहा है वह family में जिस environment में रहता है जहां पर वह देखता है अगर suppose कीज़े अब कुछ भी हो सकता है न चोटी से चोटी चीटिंग या कुछ जूट बोलना भी यह भी anti-social में हम कर सकते हैं किसी को मानना हिट करना किसी को कोई समान इठाना तो बच्चे के उमर के अनुरूप जो है वो सारे के सारे behavior क्योंकि छोटा बच्चा है को बहुत बड़े-बड़े खरें तो करेंगा ने बड़े-बड़े शुद शराब ने करेंगा बच्चा बड़े ने करेंगा है उसको फैमली से कितना support मिला है उस बात पर नरब करेंगा कि वो उसका behavior कॉंटीनु करेंगा या उसका behavior कुट करेंगा अब बड़े गया अब उता कि जैसे मैंने आपको बताया कि प्राथ्मिपाट्चाला घर्य होता है तो नहीं से वहवार की जो पाथ्चाला है, वो है, सबस्किज़ जब लिए के बड़े लग जो चीज़ बड़े लोग हैं, वो छोट चीछ लिवात पचलाते हैं और मारने मनने की बाते करने लगते हैं, तो बच्चे ने वहां से वहां से वहां कोपी कर लिया, बच्चे तो जो चीज़ अंदर है, जो इंफोमिशन अंदर गई है, उसी के बैसस पर थोट आएगी बच्चे को अब वो मासूम सा चोटा सा बच्चा है उसको यह थोट आए अच्छा उसको एकदम से पीछे से मैवरी का रफ्लैक्शन होगा कि कि मेरे दादाजी कि उसन किसी से वह बात होगे थी तो ऐसे भड़ा कि रहते हैं उन्होंने मोला कि अससे मार देंगे कर देंगे कि उसको किसी ने छेड़िया उसके कोई बार गाल चूटा है या उसको दखका रदेता या कुछ है तो वो सर्फटे डिफेंस में भी एंटी-social हो सकता है जरूरी नहीं है कि उसने पैरंटी ने पॉर्टो हो सकता है उसके लाइफ के एक्स्पिरियन से रहें उसके बेसिस पर मजबूर हो गया हो सिफ अपने आपको प्रटेक करने के लिए उसने एकडम से एग्रेशन शो कर लिया एकडम से अपने आपको बचाने लग या यह इसके रिजन सोस्कते है कई बार क्या होता है पीर प्रेशर में भी देख रहा है बच्चा की मेरे पास पास साथ खेलने वाले हैं भई उसने गुस्सा करा था उसकी चड़वन गई तो यह तो बड़ा ही अच्छा बीहेवियर है कॉपी करने का तो क्योंकि छोटे बच्चे क्या है कॉपी जरूर कर होते हैं तो ओबच्चा करते हैं दूसने का बीहेवियर तो देखते हैं जिस भी बीहेवर को इंपॉर्टेंस मिल रहा है उसे फटाप से कॉपी कर लेते हैं तो अलग लग रीजन होते हैं इनिशली जैसे ही पेरेंट्स को सिंप्टम्स दिखाई दे हैं कि हमारा बच्चा ह प्रिख भी जैसे निए पर अपने बच्चा कर सक लेक्ता हैं और अपने बच्चे से बांग कीजेए आप जितना उसके साथ टॉक्ट थेरपी त्रू यानि कि इसे एक एशु पर चर्चा करेंगे उसका माइंड से जानेंगे और फिर उसे डिफेंड ओप्शन्स यंदिसे अलग लग तरीके से कैसे वो बिहेव कर सकता था, उसको वराइटी ओफ और उससे क्या है, उसका माइड खुलना शिरू हो जाएगा और यह लोग भी करते हैं, जब हम बच्चों की कॉगनिटिव बिहेवर थेरी करते हैं तो वो एक situation को हम उनको कम से कम साथा तरीकी से सोचना बताते हैं कि आप यह करते हैं तो उसकी विज़े से आपका बिहेवर ऐसा भी हो सकता था तो यह काम बच्चों से आप घर पर भी कर सकते हैं बच्चे के अंदर भी फिल्टर नहीं हैं आप बच्चे से सुना भी होगा ना कि छोटा बच्चाई कच्छी मिल्टी के समाने कुमार जैसे चाहें वो शेप्डे करते हैं तो आप उसके विचारों को दूसरी शेप्डे करें उसका जो anti-social behavior है वो initial stage पर ही control करते हैं But you have to invest time in your children जैसे कि माम में बताये कि time आपको invest करना है अपने बच्चे के साथ और उसके साथ ही दूसरी बाती है कि आपको उनके mind को train करना है कि वो हर situation में अपने आपको एक मजबूत पाएं कि अगर कोई भी situation उनके साथ होती है वो आपके साथ आकर share करें और यह तभी possible हो पाएगा जब आप अपने बच्चे को time देंगे उसकी हर बात को सुनेगे और फिर देखे आपका बच्चा कोई भी anti-social behavior नहीं करेगा यह program हम सिर्फ इसलिए लेकर आते हैं ताकि आप aware हो सकें Parents हम सिर्फ आपको aware करना चाहते हैं साथ ही आप जैसी Tara Kids page पर जाकर कुछ videos भी देख सकते हैं उससे आपको एक idea मिलेगा कि बच्चों में आजकर कौन-कौन सी problems हमें देखने के लिए मिल रही है और उनका क्या solution हो सकता है इसके बाद सर मैं आपसे जाना चाहूंगी क्या बच्चों को मेडिसन भी रहाती है अगर कोई बच्चा एंडे social behavior करता है कुछ बच्चों को चैसे ADHD वाली बच्चे हैं या काफी खराब अनुली बच्चा को गया है तो हम मेडिसन भी यूज करते हैं असनी के मेडिसन नहीं यूज करते हैं कोई इस मेडिसन आउट आभी यूज का थिरैक्स यूज करते हैं जो जी उठाफी नहीं कर सकते हैं म्हेरत लाकी मो Taylor HPN डौ इंग उन विवन शेक्ट वर दोर्न सकेह जो जिए आप किसी के बढ़ा घर एक चेंज कर सकते हैं बालाब जो जितना आप उन्हें पर शेकल कर सकते ऑप जितना कॉंसी चेंश कर कर это जैसे जाए निए परेंच को हमेशा बोलता हूं देखो नेगेटिव गिए नहीं है, अब जैसे पादर है थोड़ा एरोगेंट है, या मदर है थोड़ा एरोगेंट है, वो अगर फादर से लगए बोलेगी या जो वाले को बच्चे को अफट रॉल ए नॉम्न गिए लगए और वो अपसेट होगे अग्रेसिव हो जाएगा, तो बच्चे इन चीजों को बफ़र चल्दी कैच करते हैं सरा जाकि जाएगे थोड़े बढ़े होने लगते हैं तो शुच्ट परिधानसे चीज अग्रेट होती है कि अगर पैरेंक्स ने टाइम इन्वेस्ट या होती है उसको इंट्रस्ट के रूप में पहीजाती है आप शुरू में तो बच्चे के साथ ऐसा कर सकते हैं, डाट के उसको सफ्रैस कर सकते हैं बट लॉंग टर्म में इसका फूल फाइदा नहीं लिए आप उसको सुनना होगा पेशिंस फुली आप उसकी बास सुनें कि ऐसा हुआ कि उसकी पैंसी लेड़ी तो उसके कैसे रियक्त करना है यह नहीं कि आप दुसरे का कपन इफार तो इस बात की लिए उसे धक्का दे दो या उसको कैसे टैकल करना है उसके दिमाद में वो फील्ग बैक होना चाहिए कि हमें ऐसे करना है हम जो भी कुछ करते हैं हम एक हमारा fight and flight response होता वो जो हमारे दिमाद में भरा है वो ही तो करेंगे ना तो ऐसी उस बच्चे को गर यह पता है कि इस बात के लिए किसी को जापड नहीं लगाना है तो वो जापड नहीं लगाए कि रोट साइट रेस कोई कोई कार से स्कूटर तकर आगया और में असी हता पाई और कोली चल गी क्योंकि उनके दिमाग में इतनी एलोगेंस इतनी वाइलेंस भरी है कि उसे इतनी सी बात के लिए तो गिल्दी तो किसी से भी हो सकती है कोई जान भूचे तो इसी को टकराएगा अजर टकर लग भी गई मैं कहरा हूँ अगर जो ताय टूट बीगी तो कर वापस तो नहीं आपकी बट उससे उतना खराब भी हो करने लगते है तो कही न कहीं उन्हीं बच्पन से ऐसी रहती है तो मैं परिंट्स को ही बताता हूँ कि डाटना फटदारना और बहुत जादा रफ बीएवियर सर्चों के साथ करके आप इनिशली तो उन्हीं चुप कर लेते हो बट उन्हें जो चीज आप मॉडिफाई करना चारे हो भो नहीं कर पाते है चोटे बच्चों को उनका इनिशली पाता है जैसे मैं परिंट्स को बताता हूँ कि मैं अगर आप से कोई राफ बात बोल तो आपको जीन परियाद रही बट मैं अगर आपके बच्चे को अभी में पुष कर दूँगा तो यह रोने लगेगा और इसके बाद में से एक टायरे दूँगा और यह भूल जाएगा उनका इटेंशन इसपन छोटा होने कि वएसे छोटा है तो आपको उनको यह चीजे जो आपको उनके अंदर कमी दिख भी रही है और यह रही है उनके पुष को बचान पर आपको यह तो जाएन के अःगा और पुछ जेख जगें अगर जनके जो जाएगा तो पहले होटाब जाएगा आपको पता बच्चे कब पैल जाएगा अब जैसे सब्सकोज आप डुगान पर शौपिक गया रही हुए यह नहीं कि वो फैल जाएगा तुकुल माम जैसे कि सर ने बताया कि पहले से ही आप बच्चे को समझा के चलिए और उससे पहले भी आपने कॉगनिटिव थेरपी के बारे में बताया क्या कुछ ऐसी थेरपी आप हमें बता सकते हैं कि पैरेंट्स उसको घर में ही प्रेक्टिस करें और बच्चा जो है वो anti-social behavior जो है वो करना बन करते देखे पैरेंट्स के लिए जो थेरपी है जो घर में वो यूज कर सकते हैं तीवी मद्दे को ये खाले वो खाले ये कर गया है तो इससे क्या होता है बच्चा ना पूरी तरह से अपने आपको एक्सप्रेस नहीं कर पाता और आप भी अपना मेसिज पूरी तरह से गन्वेनी कर आपाशे आप तो टॉप थेरपी होती है, वो हमें बहुत जादा है क्या है नाम ही बताता है तॉप बात करनी है और इसमें आप थोड़ा सा अग्ड भी शामिल कर सकते हैं तॉप का मतलब यह नहीं कि इसे बहुत बगली चाले हो जाए जैसे पहले की ताइंग में दादा दा री स्टोरी सुनाते थे लिए आपो कल्चर बिल खाता हुए पंच तंपर की कहानिया ही उसमें सब्वें एक मॉरल लैसन होता था तो उससे बच्चा समझता था एक राइट मैसेच उसको कनवे होता था आप बच्चे से ना किसी भी तरीकी का रॉल-प्लेबी करवा सकते है आजकल रॉल-प्लेख से बच्चे बहुत चंडी समझ आने चाहिए तаль भूत बिलता है उसमें ने फड़िकली इंबल्ने का मॉखा मिलता है उनको वो रोल डीजे- कि इस तरीके से सिचुेशन ना और कोई भी इसके बीचे कर लीजिया अक बच्चा इस तरीके से है, दूसरा बच्चा इस तरीके से बच्चारा आ और जो बच्चा ना इस लिए बच्चे को नीज भी कोई है तो आप question complete explodes because our child is up the device और यह को दे सकते हैं। और यह स्लीप्रोग्रामीं बहुती पॉपुलर और बहुती एफटिव टेक्निक है। इसको सुभाव बच्चे को जब आप उठाएं। जब आप उठाने के पांच मिनट के अदा जब वो पूरी दरब से चॉंशनेस में आ रहा हो और उसकी प्रोग्रामीं बहुत असानी से की जा सकती है। अब देके नॉमली बच्चा एंटी सोचल बहेवर करा तो इसका मुदलब एक्टरशन तो असके अना खाई। यानि कि वो बिसोबब तो करी रहा है। वो हर्ट तो करी रहा है। तो परेंस क्या गलती करते हैं कि वो उसको सजेर्शन वो देते हैं जो वो बहेवर नहीं जाते हैं। इससे पुम्हत गुसराता है ये तो बत्तमीजेसे कपी भी बिसी से लड़ में जाता है। Is! यानि निगेटिव सजेर्शन जाते हां जाते हैंa ये जाना ये रिंफर्स करते रहते हैं। अब क्या करना हुने रिप्लेस करना है पॉजिटिव सजेर्शन ऐन की खुम्हता? तो राप को सोते वक्त और सुबाव ठाते वक्त अपने बच्चे को जब आप ए गुट नाइडिया गुट मॉनिंग किसते हैं तो उसी किता उसे affirmations से उसका subconscious को टाम करें कि बेटा आप तो बहुत एक काफ, relax हो, आप तो बहुत nicely वेयर करें आज का दिन आपका बहुत अच्छा जाएगा, बहुत कामली situation को handle करोगे, बहुत अच्छे से बहेयर करोगे मतलग 3-4 affirmations at a time, आप तो इनको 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 रिंपोस करें for 21 days, guaranteed, अगर आप OEP affirmation 21 दिन तक अपने बच्चे के अंदर इसी तरीके से जालेंगे तो उसका behavior 100% 99.9, यह जए 100% modify होचाएगा because parents आपको इस technique पर बिली इस ले करना पड़े है पर हमारा mind, जो बास्तरिक और काल्पनिक अनुहववे भेव नहीं कर पारवगा तो आप अपने बच्चे को a positive affirmation बार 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 एक ग्रसेन के रूपे दे रहे हैं तो उसका mindset बैसा ही होचाएगा उसकी image उसके अंदर बैसी ही बन जाएगी जब तक आप उसकी बुली image बनाएंगे तो वो क्या है उस बुली image को justify करता लएगा तो आप चाहते तो इसकी काम image है आप चाहते तो वेल-मेलड बच्चा हैं बट आप सजेशन उसे बिल्कुल आपो जड़दे रहे तो कैसे आपको वो मिलेगा तो आपको ये sleep programing और टॉप खाले पे तो आप घर पर ही काफी हट तक अपने बच्छी को कंट्रोल करते हैं तो मैं कहूंगी कि कोई भी मारत एकदम नहीं गिरती है वो पहले दरारों के रूप में संकेत देती है कि मुझे बचा सकते हो तो बचा लोगे और अगर आप उन दरारों को नहीं बढ़ते हैं तो वो जर-जर करके गिरती है तो इसी तरीके से बच्चे जब छोटा होता है तो आपको संकेत देता है कि मेरे को समालो या तो आप या किसी और से समनवा लो तो मैं एक दन फिर पुरा का पुरा वाइलन होता है तो अगर आपको लगता है आप कंट्रोल नहीं कर पारे तो आप जिस भी डॉक्टर पे शॉक्टर पे ट्रस्ट करते हैं जरूर सलह लेज़े और क्योंकि बच्चे आज साल ते चोटे बच्चे बच्चे बहुत जल्दी मौरिफाइ हो जाते हैं क्योंकि उनका फिल्टर स्टर्ण डिवलाग हो तो उनको ना चेंज करना क्योंकि फॉक्टर प्रसेस को जेंच करना अपरिटिवली जो बड़े बच्चे हैं बहुत असान है तो इसमें परेंस को अलर्ट रहना है तो आप एक साइक्लोजिस्ट हैं बच्चों की साइक्लोजिकों बहुत अच्छे से समझते हैं हम युक्कि कहिन हान रहना फ्रशना है कि क्यि स्कती है युक्र फक्ती करना तो आसेक्षित आसे निनोगज से हनम , इस खूक्षटिज नहीं लेना जाहूंगी ब Mayara Tash में जो इस चीज को तो बहुत ही त्छा मनती वो जो कहती है हमारा है है हुँन है यह है तो इसके खून में है जी चीक है तो आप समझ रहे है तो भाह से बॉट जा से सो करेगा जब वो देख रहां पिदाजी के एकसर थीक है तो देगे पैरेंट्स यह चीजे आपको अपने बच्चे के माइन से थोड़ा अलग करनी है जसी कि मैंने शिरुवाद में भी बोला था कि बच्चो के माइन को ट्रेइन करना है और वो आप ही ट्रेइन कर सकते हैं जैसा बिहेवियर आप उनके सामने करेंगे वैसा ही बिहेवियर वो करेंगे और जितना टाइम आप अपने बच्चे को देंगे उतना ही आपका बच्चा सोशल भी होगा आज के अमारी इस प्रोग्राम में हमने बात की एंटी सोशल बिहेवियर जो बच्चों का होता है फाइफ यर्स तक के नेक्स्ट एपिसोड में हम बात करेंगे एंटी सोशल बिहेवियर इन एडोल्स केंट अगर आपका कोई भी कोशन है या कोई भी इशू है तो आप हमें पहले से भी कोशन बेज सकते हैं या पिर आप हमें लाइफ देख सकते हैं 6.30 pm से इस टॉपिक पर हम आप से यहां पर बात करेंगे थाइंक यू सो मच माम आपने इतना अच्छ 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 सजेशन हमारे पैरेंट्स को दीए थाइंक यू सो मच से कि आपने इस थेरपी के बारे में हमें समझाया आप जो इशूज हैं उनके बारे में पैरेंट्स को अवेर किया क्योंकि पैरेंट्स को लगता है कि यह तो एक नॉर्मल सी चीज है और बच्छे इस बिहेवियर को करते हैं हालग कि ऐसा नहीं है तो पैरेंट्स आज का मारे इस प्रोग्राम में इतना ही मिलते हैं दिल दिल दे चे किया, बवगाया